हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल टेट फैट अकैडमी में मैं हूँ ससी कांत राए आज के वीडियो में हम बात करेंगे सिच्छा हैं समासे समंधित टोपिक पर जिसमें बिहार माधमिक उच्च माधमिक सिच्छक पता परिचा 2019 में महत्पुन प्रश्ण पूछे जा सकते हैं तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर आपको वीडियो की समगरी उप्योगी लगती है तो अपने दोस्तों को भी सेर कर दीजेगा और ऐसे वी वीडियो के नए नोटिफिकेशन पाने के लिए आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं तो आए शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो सिच्छा एयों समाज एजुकेशन एंड सोसाइटी कक्षा में इसने पूर्यों स्रजन सिल सिच्छन ही सबसे बड़ी समाज सेवा है आप इस कथन से पूर्ण रूप से सहमत हैं उसी सिच्छक को समाज में वास्तिक मानसमान मिलना चाहिए जो अपने पद के दायतों का निर्वहन, इमानदारी और निष्ठा से करता है भारतिय समाज में नेतिकता के हिरास का प्रमुक कारण है अध्यापकों का अपना दायतों नहीं निभाना असमाजिक लोगों के साथ आपका बहवार किस प्रकार का होता है सुधारक के रूप में किसी व्यक्ती का चरित्र सबसे ज़्यादा प्रभावित होता है इस सम्मन्द में आप क्या मानते हैं पारिवारिक प्रिवेश से जब कोई विद्यार्थी समाजिक समारोहों में भाग लेने से कतर आते हैं मादा के रूप में आप बच्चों के प्रति क्या सोचती हैं? उसमें सद्गुन विक्सित करने के लिए उसे प्रेरित करेंगी. मानवी मुल्यों में गिरावट आज के युग में कड़वा सच है, ऐसे में आप एक अध्यापत के रूप में किस प्रकार की समाजिक पुम्का का निर्वान करेंगे? एक विसिष्ट व्यक्ति के रूप में आप मानों मुल्यों को अपने जीवन में अस्थान देंगे. समान क्राप्त करने के लिए दूसरों को समान देना आतियावास्यक है, यहां उक्ति लागू होती है, उस्कूलों सहित सभी इस्थानों पर समान रुप से. वर्तमान में किस पकार की सिच्छा छात्रों तथा समाज के लिए लाब बरत है? रोजपार, रोजगार परक, बेवसाइक सिच्छा. एक विद्यार्थी के असमाजिक बेहवार को सुधारने के लिए कौन सा कारिन नहीं करना चाहिए? दूसरे विद्यार्थियों से कहना कि वह उसके साथ ना रहे. आपके बीचार में क्यों सिच्छा की समाज और देश में जागरती ला सकता है क्योंकि वह सही दिसा देता है विद्यार्थियों की स्थापना से समाज में आर्थिक प्रगती का मार्ग प्रसस्त होता है. नागरिता के गुन सिखाने के लिए छात्रों को क्या करना चाहिए? कुछ समय समुदाय में कारिकरना चाहिए. आपने कक्षा के एक छात्र को डाटा, उस पर उसके पिता जी समझाएं और उनसे पूरी बात करें. विद्याले सिखा का उद्यस हर बच्चे में किसी चरतिक विसेष्टा का विकास करना है और वो है स्वावलंबन. सिखा को समाज में अपना स्थान बनाने के लिए चाहिए कि अपने दाइत को ठीक से निभाना. परिवार एक साधन है, अनौप OFF शारिक सिख्छा का. विद्याले में सामुईक सिख्ण की वियुस्था की जाती है क्योंकि हर समाज में सिख्छों की संख्या प्राय्ः कम होती है. विद्याले की समाज के प्रती जिम्मेदारी बढ़ाने के लिए आवस्यक है कि सिख्छक अभीभावक संबन बना विद्याले में सांस्क्रितिक कारिक्रम आउजित करने चाहिए क्योंकि इनसे छात्रों का सांस्क्रितिक विकास होता है हमारे जैसे बदलते समाज वाले देश में अध्यापक का युगदान तभी अर्थ पूर है जबकि वहाँ समाजिक उद्यस्यों के साथ बेक्तिगत विकास में मदद करता है आजकल समाज के वेक्तिगों का ध्यान धन कमाने की ओर है ऐसे समय में भी आप अपना ध्यान अपने काम की ओर जारी रखेंगे विद्यार्थियों में सहयोग की वाउना का विकास आप कैसे करेंगे समू कारिदे कर बिद्यालें में आउजित की जाने वली सामुहिक बालसभाओं से छात्रों का विकास सुनिस्चित हो जाता है पाठ्य सहगामिक रियाओं से छात्रों में विक्सित होती हैं दूसरों के प्रती उततरदायतु की भावना निम्न में से कौन सा छात्र अधिक अच्छा नागरिक बन सकता है जो अन्य छात्रों की सहायता करता है कोई विद्यार्थी अपने बेक्टिकत समस्या के बारे में चर्चा करने के लिए आपके पास आता है एक सिच्चक की रूप में आप उसकी समस्या समझने की कोशिस कर उसे साहता करेंगे विद्याले समाज का सच्चा प्रहरी होता है इस कखन का आसे यह है कि विद्याले द्वारा समाज का विगास सुनेश्चित होता है परिवार वालक की सिच्छा को किस प्रकार प्रभावित करता है? समाज की संस्क्रती के संस्कार डाल कर सिच्छों प्रक्रिया में सबसे अधिक किस की आउ सकता है? समाज की अध्यापिका बनने के उपरांद किसी प्रतिष्टित समाज में समलित होने पर आपको यह बताने में गर्व होगा कि आप एक अध्यापिका है सिच्छा के छेतर में आरचन लागो होने से निम्नमे से क्या होता है समाजिक रूप से पिछले बेक्ति को सहयता मिलती है तो दोस्तों आपको हमारा आज का वीडियो कैसा लगा अगर आपको हमारी सामगरी उपयोगी लगती है और ये आपकी परिछा के लिए उपयोगी है तो आप इसे अपने दोस्तों को भी सेर कर सकते हैं और कुद भी पढ़ सकते हैं हमारे वीडियो के नए नोटिफिकेशन पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा जल्दी हम अपने नए वीडियो के साथ पुना आपके सामने उपस्तित वंगे तब तक के लिए इजाज़त दीजिए धन्यवाद